हेलो नमस्ते आदाब सश्राकाल कैसे हैं आप सब मैं हूं मनीशा कौशिक और आप से बात करूंगे दिन के राशिफल और पंचान की तुआच है 23 जन्वरी 2023 और दिन है मंडे यानि सोमबाद शुक्रपक्ष दिवतियत थी रहेगी शाम के 6 बच के 47 मिनट तक आज गनमूल नहीं है लेकिन पंचक जो है वो दुपहर के 1 बच के 54 मिनट से शुरू हो जाएंगा रहुकाल की बात करें तो सुबह 8 बच के 32 मिनट से लेकर सुबह के 9 बच के 52 मिनट तक का समय रहुकाल का है और आज के लिए एक और शुब समय जो रहेगा सुबह के 11 बच के 11 मिनट से लेकर दुपहर के 12 बच के 31 मिनट तक और एक शुब समय जिसके बीच दुरूरी काम आपको करना चाहते हैं कोई important decision लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं तो यह शुब समय जो है वो रहेगा दुपहर के 3 बच के 17 मिनट से लेकर शाम के 5 बच के 56 मिनट तक चलिए बात करते हैं राशफल की सबसे पहले हमेशा की तरह एरीज यानी मेश राशी से करेंगे शुरूराग तो मेश राशी वालों को regular meditation करने की ज़रूरत है आप कभी शुरू किया कभी छोड़ दिया तो यह नहीं चलेगा आज का दिन बहुत अच्छा है आप आज से ही meditation regularly करना शुरू कर सकते हैं विदेश जाने के भी योग बनते हुए नजर आते हैं तो कुछ विदेश ते जुड़ी खबर का इंतजार कर रहे थे तो आज का दिन आपके लिए लगी साबित हो सकता है finances को अच्छे तरीके से manage करना अब आप सीख पाएंगे हां परिवार के साथ कहीं न कहीं कुछ मनमटाव या तकरार होते हुए नजर आते हैं यहां जरूर ऐतियाग बढ़ते हैं आपके लिए लगी नंबर रहेगा चार और लगी कलर रहेगा पिंग Taurus यानि व्रिशब राशी वालों के लिए सिधारे कहते हैं कि spirituality की हो और अब आपकी रुची आपका रुझान बढ़ते हुए नजर आता है Workplace में महौल थोड़ा सा परेशान कर सकता है regular health check-up करवाते रहने की जरूरत है अपनी सेहत के प्रती कोई भी लापरवाही आपको महगी पढ़ सकती है पैजों की समस्या overall आज दिन में नहीं नजर आते हैं आपके लिए लखी नमबर रहेगा पांच और लखी कलर रहेगा light blue Gemini यानि मितुन राशी वालों के लिए सितारे कहते हैं कि यात्रा के लिए दिन जो है वो अच्छा नजर आता है Real Estate Sector से भी आपको लाव हो सकता है सेहत के प्रती लापरवाही करने से अब आपको बचना चाहिए इसी Expert से आप चाहें तो अपनी Problems को शेयर कर सकते हैं आपके लिए लखी नमबर रहेगा 11 और लखी कलर रहेगा purple Cancer यानि कर्क राशी वालों के लिए सतारे कहते हैं कि Family के साथ जो है वो अच्छा समय बीटता हुआ नजर आता है कोई मनमटाव चल रहा था कोई difference of opinion चल रहा था तो वो भी अब दूर होगा Property में इंवेस्ट करना चाहते हैं तो वहां से जरूर फाइदा होगा और mutual funds से भी benefit मिलता हुआ नजर आता है Health जो है वो overall आज average नजर आती है आपके लिए आज lucky number रहेगा 6 और lucky color रहेगा लियो यानि सिंग राशी वालों के लिए सतारे कहते हैं कि Workplace में दिन अच्छा बीतेगा property में invest करना चाहते हैं तो बेजज़क आगे बढ़ सकते हैं चावलिंग करने से तनाव में जो है वो कम होगा fitness के लिए आज आज आपको अपनी डायेट में तो हेर फेर करने की जरूरत है यह अच्छी डायेट लेने की जरूरत है पर साथ ही साथ डायेट में अगर प्रोटीन को आड़ करेंगे तो आपको ज़्यादा हो सकता है आपके लिए लगी नंबर रहेगा पंद्रा और लगी कलर रहेगा क्रीम वगो यानि कन्या राशी वालों के लिए सितारे कहते हैं कि आज आप नई लोगों के सब बर्क में आ सकते हैं खासकर जो लोग दोस्तों की तलाश में हैं तो कुछ नई लोग अब आपके फ्रिज सर्कल में इंटर कर सकते हैं ऑनलाइन खरीदारी करने से आज बचना चाहिए कहीं न कहीं हो सकता है या अगर करना ही बहुत जरूरी है तो उतके टर्म्स और कंडिशन पढ़कर ही कोई पर्चेस करें आए के स्रोथ बढ़ने के चांसेस नजर आते हैं मल्टिपल सोर्सेस से इंकम जो है वो बढ़ सकती है फामिली के साथ किसी भी तरीके की बहस बादी या डिफरिंस और बढ़ावाज आपको नहीं देना चाहिए आपके लिए लखी नमबर रहेगा ट्रू और लखी कलर रह लखे का ग्रीन लिब्रा यानि तुला राशी वालों के लिए सतारे कहते हैं कि इंवेस्ट करने से फायदा होगा लेकिंवेस्ट कहां किया जाए कितना किया जाए किसी से राय मश्वरा करके ही आगे बढ़े डाइट में आप जो है वो सप्लिमेंट शामिल कर सकते हैं लेक कोई भी एक्सपरिमेंट करने से आपको बचना चाहिए प्रोफेशनली कुछ प्रॉब्लम्स परिशान कर सकती हैं दिन थोड़ा सा चालेंजिंग नसर आता है ओवरॉल फैमिली आपकी काफी सपोर्टिव रहेगी आपके लिए लखी नंबर रहेगा 15 और लखी कलर रहेग भी मिल सकती है अपनी स्किन का के आपको जो है वो आज खास थ्याम रखने की जरूद रहेगी छोटे भाई बहनों की तरफ से भी आपको कोई खुशकबरी सुनने को मिल सकती है कोई सेलिब्रेशन कोई गिफ्ट भी आपको मिल सकता है आपके लिए लखी नंबर रहेगा 9 और लखी कलर रहेगा मरून सचिटेरियस यानी धनूराशी वालों के लिए सितारे कहते हैं कि चावलिंग के लिए दिन अच्छा नज़र आता है आपका स्परिच्वालिटी की और माइंद फुलनेस की और वेलनेस की और जो है वो ध्यान और उच्छान बढ़ेगा निवेश के लिए दिन जो है इंवेस्मेंट्स के लिए दिन जो है वो बहुत अच्छा नहीं नज़र आता डाइट में अगर आप हेल्दी जीज़ों का इस्तमार करेंगे तो आपनी यानी जग फूट से बचे श्रीट फूट से बचे तो आपकी सेहत में अच्छा बदला और सुधार आपको देखने को मिलेगा आपके लिए लखी नंबर रहेगा आठ और लखी कलर रहेगा वाइट केप्रिकॉन यानी मकर राशी वालों के लिए सितारे कहते हैं कि कोई रिष्टिदार आज आपके साथ कुछ समय के लिए रहने आ सकते हैं या फिर कुछ समय के लिए अगर मिलने भी आएं तो इसलिए आपको अपने दिन को थोड़ा सा फ्लेक्सिबल रखना होगा पसंदिता जगह जो है वो घूमने जाने का मौका मिल सकता है प्रोफेशनली आज कुछ परेशानियों का सामना करना बढ़ सकता है चुटी लेने से आपको अवोइड करना चाहिए वरना कुछ लोग आपके अगेंस चीजों को प्लॉट भी कर सकते हैं आज का दिन फाइनांशली ओवरॉल बढ़िया नज़र आता है कुछ इंवेस्ट करना चाहते हैं कुछ खरीदना चाहते हैं तुम बिलकुल कर सकते हैं आपके लिए लगी नमबर रहेगा पांच और लगी कलर रहेगा लाइट ब्लू एक्वेरियस यानि कुम बराशी वालों के लिए सितारे कहते हैं कि उधार दिया हुआ पैसा अब आपको वापस मिल सकता है आज के दिन आप ट्रावल कर पाएंगे कहीं जाना चाहते थे किसी काम से जाना चाहते थे या कोई परस्मल रीजिन से आप कहीं गूमने जाना चा आपको बचना चाहिए आपके लिए लखी नंबर रहेगा ग्यारा और लखी कलर रहेगा और आज करेंगे आखरी राशी पाइसस यानि की मीन की ऑफिस में आपको प्रमोशन मिलने के चांसे जो है आप ब्राइट नजर आते हैं सेहत के प्रतिला परवाही नहीं आज आपक नहीं किसी चीज के सिगनल्स अगर आपकी बॉड़ी आपको दे रही है तो उसका ट्रीटमेंट अब आपको जल्दी शुरू करना चाहिए प्रॉपर्टी में अगर इंवेस्ट करना चाहते हैं तो बलकुल कर सकते हैं समय काफी आपके लिए फेवरबल है आपको इन कर दो मार। झाल झाल